UP board exam का एक बहुत ही important question है b. p. t, जिसको हम basic proportionality theorem कहते हैं या thales theorem कहते हैं। तो क्या होता है ये b. p. t, इसको समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में आता ही आता है। तो b. p. t के अकॉर्डिंग, जैसे thales theorem के अकॉर्डिंग किसी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा शेष दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करती है। इसको समझने के लिए एक त्रिभुज बनाते हैं, ए बी सी एक त्रिभुज है और इस त्रिभुज में बी सी भुजा के समांतर एक रेखा डी खींची गई है। तो अगर ये डी रेखा इस बी सी के समांतर है तो शेष दो भुजा ए बी और ए सी हुआ, तो इन दोनों भुजाओं का जो अनुपात होता है वो बराबर होता है। मीन्स इस थ्योरम के according A D upon D B, A D upon D B ये is equal to होता है A E upon A C, A E upon A C. तो इसका प्रूफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में ये प्रूफ आता ही आता है। तो इसका प्रूफ देखिए, बहुत ही सरल भाषा में हम इसका प्रूफ बता रहे हैं। तो इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। सबसे पहले तो आप लिखेंगे कि गिवन दिया है, क्या दिया है इसमें, तो यहाँ पर दिया हुआ है एक त्रिभुज ए बी सी है जिसमें डी ई, डी ई समांतर बी सी है और हमको सिद्ध क्या करना है, टू प्रूव, जिसको हिंदी में कहते हैं सिद्ध करना है, टू प्रूव सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कि ये जो ए डी और डी बी का जो अनुपात है ये ई और ई सी के अनुपात के बराबर है। मीन्स ये भुजा A D upon D B is equal to A E upon E C, यही हमको thales theorem में प्रूव करना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करते हैं, कंस्ट्रक्शन यहाँ थोड़ा सा रचना कर देते हैं, बी ई को मिला देते हैं, सी डी को मिला देते हैं और डी एम परपेंडिकुलर और ई एन परपेंडिकुलर इन लंब हम यहाँ पर खींचते हैं। तो रचना में या कंस्ट्रक्शन में हम लिख देते हैं, कंस्ट्रक्शन मीन्स रचना होता है, तो रचना में हम लिख देते हैं टू प्रूव मीन्स सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, और गिवन मीन्स दिया है। तो यहाँ पर बी तथा ई को मिलाया, बी तथा ई को मिलाया, सी तथा डी को मिलाया, सी तथा डी को मिलाया। अब यहाँ D M, D M perpendicular A C तथा ई एन परपेंडिकुलर ए बी खींचा, ये परपेंडिकुलर का सिंबल है। तो इतना खींचने के बाद में अब हम इसका प्रूफ देखते हैं या प्रमाण जिसको कहते हैं, प्रमाण।
या प्रूफ कहते हैं। किसी भी क्वेश्चन को सिद्ध करने के लिए हम सबसे पहले लिखते हैं दिया है, फिर सिद्ध करना है और उसके बाद में प्रमाण लिखते हैं। तो यहाँ पर हम इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करेंगे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल ये is equal to होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। इस कॉन्सेप्ट का प्रयोग करेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। तो हमको यहाँ पर प्रूफ में देखिए, हमको यहाँ पर ए डी अपान डी बी लाना है, तो हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल बटे इस त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखेंगे। तो हम यहाँ पर लिखेंगे area of triangle A D E, A D E upon area of triangle D B E upon area of triangle D B E. अब इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो गुणे आधार यहाँ पर ए डी है और ऊंचाई ई एन है, ऊंचाई ई एन है अपान इस त्रिभुज के क्षेत्रफल के लिए आधार यहाँ पर डी बी है, एक बटे दो गुणे आधार डी बी और ऊंचाई ई एन है, क्योंकि ये त्रिभुज इस आधार पर है, ये परपेंडिकुलर ऊंचाई है और इस त्रिभुज में ये आधार ये आधार है और ऊंचाई यहाँ सिर से यहाँ पर आधार पर लंब डाला गया तो ऊंचाई ये हो जाएगी। तो यहाँ से हाफ और ई एन कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा ए डी अपान डी बी, ये इक्वेशन नंबर वन हो गया। इसी प्रकार इसी प्रकार हमको लेकर के आना है ए ई अपान ई सी, तो हम एक बार इस त्रिभुज में लिखेंगे और फिर इस त्रिभुज में लिखेंगे। तो इसी प्रकार area of triangle A D E upon C E D upon area of triangle C D E, C D E is equal to यहाँ पर भी एक बटे दो गुणे इस बार आधार ए ई है और ऊंचाई यहाँ पर इस त्रिभुज के लिए यहाँ से लंब डाला गया डी एम है अपान वन अपान टू इस त्रिभुज के लिए आधार यहाँ पर ई सी है और ऊंचाई यहाँ सिर से लंब डाला गया है डी एम, तो हाफ से हाफ कैंसिल हो गया, डी एम से डी एम कैंसिल हो गया, तो ये आ जाएगा ए ई अपान ई सी। ये समीकरण नंबर दो बन गया।
देखिए ये त्रिभुज डी बी ई और डी ई सी एक ही आधार डी पर और एक ही समांतर रेखाओं के जोड़े के बीच स्थित है, इसलिए इस त्रिभुज का क्षेत्रफल इस त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर होता है। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं, अब त्रिभुज बी डी ई तथा त्रिभुज C D E C D E एक ही आधार डी ई तथा समांतर रेखाओं बी सी व डी ई, बी सी व डी के बीच स्थित हैं। अतः area of triangle B D E B D E is equal to हो जाएगा C D E, area of triangle C D E. जब एक ही आधार और समांतर रेखाओं के बीच दो त्रिभुज या अधिक त्रिभुज स्थित होते हैं तो एरिया बराबर होती है, तो इसकी एरिया इसकी एरिया के बराबर हो जाएगी। इसको हम नंबर तीन बता देते हैं। तो यहाँ पर देखिए समीकरण एक और दो से ऊपर तो सेम लिखा हुआ, नीचे डी बी ई और C D E, D B E और सी डी ई ये दोनों एरिया बराबर है, तो एक दो तीन से ये लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड इक्वल होगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं समीकरण एक दो तथा तीन से, चूँकि यहाँ पर ऊपर तो सेम है, नीचे वाली भी एरिया यहाँ से बराबर हो गई तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर होगा तो राइट हैंड साइड बराबर हो जाएगा। तो एक दो तीन से E D upon D B is equal to A E upon E C. तो इस तरह से प्रूव हो गया क्यू ई डी इत सिद्धम कि किसी भी ट्रायंगल में E D upon D B is equal to होता है ए अपान ई सी।